सब्सक्राइब कीजिए शामा टिप्स चैनल को और इस बेल आइकन को दबाईए ताके आप लोगों को मिल सके हमारी लेटिस वीडियो सबसे पहले अरिठे के वरिक्ष को साधारन समझना केवल ब्रह्म है अरिठे को पीस कर सिर में डाल लेने से साबुन की भी आवशक्ता नहीं रहती है तो चलिए फ्रेंड्स अब मैं आप लोगों को बताऊंगी अरिठा से होने वाले फायदों के बारे में पहला जो हमें फायदा होगा व होने वाली बेहोशी दूर हो जाती है अरिठे के चूर्ण को कपड़े में च्छान कर मिर्गी के रोगी को सुंघाने से मिर्गी रोग जड़ से खतम हो जाता है नीम्बू के रस में अरिठे को घीज कर उसको नाक में टपकाने से मिर्गी के दौरे समाप्त हो जाते है दू हिस्सा हिंग और संचन डाल दें अध्रक के रस में चने के बराबर गोली बनाएं और दिम में तीन बार दो दो गोली गरम पाने के साथ दें एक सप्ताह में पेट का तेज से भी तेज जर्द ठीक हो जाता है अरिठे की चाल और समुद्र फैन को खाने से पेट की सारी बिमार के लिए अरिठे की चाल के बारे चूंड को सेवन करने से कफ पतला होकर तुरंत निकल जाता है अरिठे का पानी पिलाना चाहिए और इसका फैन पेट पर मलना चाहिए अरिठे की मिंगी या आम की गुठली की गेरी को खाने से श्वांश रोग दूर हो जाता है फ्रेंट्स अब मैं आपको बताऊंगी इसके चौथे फाइदे के बारे में जो कि हमारी मस्तिस्क से जुड़ी समश्याओं के लिए होती है लगभग एक ग्राम का चौथा भाग अरीठे की गिरी सुंगाने से तेज सिर्दर्द भी ठीक हो जाता है अरीठे के पत्तों के रस में काली मिर्च को गिसकर नाक में डालना चाहिए जिससे सिर्मे दर्द आधे सिर्मे दर्द यानी माईग्रेन आधी सभी प्रकार के मस्तिस्क रोक नस्ट हो जाते हैं तो फ्रेंड्स यह information थी कैसे अरिठे के चूंड को सुंगने मात्र से ही हमारे शरीट से जूड़ी ये चार समझाएं खतम हो जाती हैं आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई ये health information कैसी लगी प्लीज अपने comments के द्वारा मुझे जरूर बताएं और अगर आप लोगों को मेर अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक जरूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो को शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक्यू फार वाचिंग माई वीडियो